अस्सलामुअलैकुम। बच्चों, आज हम हिन्दी विषय में गद्य समीक्षा यानी अर्थ ग्रहण के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यह कक्षा नौ और कक्षा दस में गद्य समीक्षा हमें लेखन विभाग में पूछा जाता है, तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। आप कॉपी और पेन लेकर बैठिए और जो बात आपको ज़रूरी लगे वह अपनी कॉपी में लिखिए। हिन्दी के प्रश्न पत्र में गद्य समीक्षा अथवा अर्थ ग्रहण के लिए लगभग आठ दस पंक्तियों का एक अपठित या पाठ्येतर परिच्छेद के आधार पर संक्षेप में अपने शब्दों में लिखने के लिए कहा जाता है। कि हिन्दी का जो प्रश्न पत्र है उसमें गद्य समीक्षा अथवा अर्थ ग्रहण के लिए लगभग हमें आठ दस पंक्तियों का एक अपठित यानी जो हमारे जो हमने कभी पढ़ा ही ना हो, या तो फिर पाठ्येतर यानी हमारी जो पाठ्य पुस्तक है उसमें से कोई एक परिच्छेद हमें दिया जाता है जो संक्षेप में होता है और हमें अपने शब्दों में लिखने के लिए कहा जाता है। गद्य समीक्षा करते समय ध्यान में रखने योग्य बातें कि जो हमें परिच्छेद दिया जाता है उसकी गद्य समीक्षा जब हम करते हैं तो कुछ बातों का हमें ख्याल रखना होता है। सबसे पहले एक गद्य समीक्षा के प्रश्न में अच्छे अंक पाने के लिए सर्वप्रथम परिच्छेद के अभिप्राय या मुख्य विचार को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। फिर अपने शब्दों में अपनी भाषा में उन प्रश्नों के उत्तर लिखने चाहिए। कि सबसे पहले जो हमें गद्य दिया जाता है उसमें अगर हमें अच्छे अंक पाने हो तो सबसे पहले उस परिच्छेद को हमें बार बार पढ़ना है और उस परिच्छेद का अभिप्राय यानी जो मुख्य विचार है कि इस परिच्छेद से हमें क्या सीख मिलती है, कौन से विचार हमें प्राप्त होते हैं, उस परिच्छेद को भली भांति अच्छी तरह से हमें समझना होता है। फिर अपने शब्दों में अपनी भाषा में उन प्रश्नों के उत्तर लिखने चाहिए। जो विद्यार्थी मूल परिच्छेद की दो चार पंक्तियाँ ज्यों की त्यों उत्तर के रूप में लिख देता है उसे उत्तीर्णांक नहीं मिलते। कि कुछ बच्चे क्या करते हैं कि प्रश्न के उत्तर ज्यों के त्यों यानी जो परिच्छेद में दिया गया है वैसे के वैसे ही लिख देते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि जो गुण प्राप्त हमें होने चाहिए वह नहीं होते।
नंबर दो, प्रश्नों के उत्तर देने से पहले पूरे परिच्छेद को एक दो बार ध्यानपूर्वक पढ़ जाइए। अगर किसी शब्द का अर्थ मालूम न हो तो संदर्भ देखकर उसे समझने की कोशिश कीजिए। कि कई बार हम परिच्छेद पढ़ते हैं तो परिच्छेद में कोई ऐसा शब्द आ जाता है जिसका अर्थ हमें पता नहीं चलता, तो उसका संदर्भ देखकर हमें उसे अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए। नंबर तीन, प्रश्नों के ध्यान में रखकर परिच्छेद को पढ़िए और उनके उत्तर खोजने की कोशिश कीजिए। यह कोई ज़रूरी नहीं कि प्रथम प्रश्न का उत्तर परिच्छेद के प्रारंभ में ही हो और अंतिम प्रश्न का अंत में ही हो। मतलब यह है कि प्रश्नों के उत्तर पूरे परिच्छेद में कहीं भी हो सकते हैं, इसलिए प्रत्येक प्रश्न के उत्तर की कच्ची रूपरेखा लिखते जाइए और उसके आधार पर उत्तर लिखिए। कई बार हम परिच्छेद पढ़ते हैं तो उसके नीचे जो सबसे पहला प्रश्न होता है तो हम क्या सोचते हैं कि उसका उत्तर पहले ही होगा। दूसरा प्रश्न होगा तो हम क्या सोचते हैं कि उसका उत्तर दूसरी लिटी में ही होगा। और जो तीसरा प्रश्न होता है तो हम क्या सोचते हैं कि मध्य में ही इसका उत्तर होगा। और जो आखिरी प्रश्न होता है तो हम सोचते हैं आखिर में ही उसका उत्तर हमें आसानी से मिल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। यह जरूरी नहीं है कि प्रथम प्रश्न का उत्तर परिच्छेद के प्रारंभ में यानी शुरुआत में ही हो, और यह भी जरूरी नहीं है कि अंतिम प्रश्न का अंत में ही उत्तर हो। मतलब हमें प्रश्नों के उत्तर पूरे परिच्छेद में कहीं भी हो सकते हैं, उसे समझना है, सोचना है, अच्छी तरह से समझकर ही हमें प्रश्नों के उत्तर लिखना है। नंबर चार, परिच्छेद में आए हुए अलंकारों, मुहावरों, कहावत कहावतों आदि का भाव उत्तर में सरल, सीधी और स्पष्ट भाषा में लिखना चाहिए। किसी उत्तर को स्पष्ट करने के लिए अपनी ओर से दृष्टांत या उदाहरण आदि नहीं देना चाहिए या उत्तर में कहीं भी अपनी ओर से कुछ नहीं कहना चाहिए। कि परिच्छेद में कई बार क्या होता है कि हम प्रश्नों के उत्तर जब लिखते हैं तो अपनी ओर से कोई और उदाहरण देते हैं, लेकिन गद्य समीक्षा में हमें ऐसा हरगिज़ नहीं करना है। प्रश्न के उत्तर जब हम लिखते हैं तो ऐसा अपनी ओर से कुछ भी नहीं लिखना चाहिए, ना ही कोई उदाहरण हमें अपनी ओर से लिखना चाहिए। उत्तर में भी कहीं भी अपनी ओर से कुछ ज़्यादा नहीं लिखना चाहिए। परिच्छेद में जो भी उत्तर हमें प्राप्त हो उसे ही लिखना चाहिए। साथ ही मुहावरों, कहावतों आदि का भाव उत्तर में सरल, सीधी और स्पष्ट भाषा में लिखना चाहिए।
यह बात भी हमें गद्य समीक्षा करते वक्त याद रखनी है कि हमें अपनी ओर से कुछ भी नहीं कहना चाहिए। जैसा परिच्छेद में लिखा हो वैसा ही उत्तर हमें लिखना चाहिए। पाँच, प्रश्न में जितना अपेक्षित हो उतना ही उत्तर में लिखना चाहिए। कई बार क्या होता है, प्रश्न छोटा सा हो या एक ही शब्द में उसका उत्तर हो तो कई बार हम क्या करते हैं कि दो तीन वाक्य में हम उसका उत्तर लिख देते हैं। तो हमें यह बात भी ध्यान में रखनी है, अधिक लिख कर देने से कुछ नहीं कहना चाहिए। नंबर छः, शीर्षक देते समय पूरे परिच्छेद को ध्यान में रखना चाहिए, अर्थात उसका मुख्य विचार समझकर उसके अनुरूप शीर्षक देना चाहिए। शीर्षक देना चाहिए, शीर्षक छोटा लेकिन आकर्षक होना चाहिए कि हम जब अंत में उसको एक शीर्षक देते हैं तो उस परिच्छेद को पढ़कर हमें उसे ध्यान में रखना है कि इस परिच्छेद में कौन सा भाव छिपा है, कौन सा अर्थ छिपा है, कौन सा मुख्य विचार छिपा है, उसके अनुरूप ही हमें कोई अच्छा सा शीर्षक देना चाहिए। और शीर्षक कैसा होना चाहिए? छोटा और आकर्षक। उत्तर में वर्तनी, विराम चिन्हों आदि की ओर उचित ध्यान देना चाहिए। तो जब हम प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं तो वर्तनी यानी जोड़नी और साथ ही विराम चिन्हों, पूर्ण विराम, अल्प विराम, अवतरण चिन्ह, योजक चिन्ह, यह सभी चिन्हों का अच्छी तरह से हमें ख्याल रखना है और सभी चिन्हों का उपयोग उचित तरह से हमें करना चाहिए। तो जब हम प्रश्न के उत्तर लिखते हैं तो हमारी भाषा भी सरल होनी चाहिए, वर्तनी में भूल नहीं होनी चाहिए और हमें विराम चिन्हों का भी उचित उपयोग करना है। अब हम एक उदाहरण के माध्यम से एक परिच्छेद को पढ़ते हैं और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर भी लिखते हैं। यहाँ से आपको अपनी कॉपी में यह परिच्छेद लिखना है। इसके अलावा भी एक और परिच्छेद आपको अपनी ओर से अपनी कॉपी में लिखना है। जब आप अपनी कॉपी में गद्य समीक्षा के बारे में लिख लिखेंगे तो एक नहीं दो परिच्छेद होना चाहिए। यहाँ पर देखिए, एक परिच्छेद दिया गया है। मनुष्य तो मनुष्य ही है, पशु पक्षी भी जहाँ जन्म लेते हैं अपने उस देश को प्रेम करते हैं। जंगल में पैदा हुए किसी जानवर को आप पिंजड़े में बंद कर सकते हैं, उसे लाख आराम पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं, पर वह सुखी नहीं हो सकता।
उसे तो अपने जंगल का देश ही प्यारा लगता है। उसी तरह मुक्त आकाश में उड़ने वाले पक्षी को पिंजरे में बंद करके सब तरह का सुख पहुंचाना चाहे तो भी वह कदापि सुखी नहीं हो सकता। उसका देश खुला आकाश, पेड़ों की शाखाएं है और घोंसला है। वहाँ वह धूप, वर्षा और ठंड के कष्ट सहकर भी सुखी रह सकता है। कि अगर इस परिच्छेद को हम दो बार तीन बार पढ़ेंगे तो हमें उसका विचार, जो भाव छिपा है वह पता चल जाना चाहिए कि इस परिच्छेद में भी पक्षी के बारे में बताया गया है कि पक्षी को हम कब सुखी रख सकते हैं कि हम उसे खुले आकाश में उड़ने देंगे। हम उसे अपने पास पिंजरे में बंद रखेंगे तो वह कदापि सुखी नहीं रह सकता। सभी मनुष्य को अपने देश से प्रेम होता है, चाहे वह मनुष्य हो, पशु हो या पक्षी। वह जहाँ भी जन्म लेते हैं उसे अपना देश प्यारा ही होता है। तो यहाँ पर इस परिच्छेद का भाव यही है कि हमें पक्षियों को आज़ाद रखना चाहिए, हमें कभी भी उसे अपने पास पिंजरे में बंद नहीं रखना चाहिए। उसका देश खुला आकाश, पेड़ों की शाखाएं और घोंसला है। वहाँ वह धूप, वर्षा और ठंड के कष्ट सहकर भी सुखी रह सकते हैं। हमारे पास अगर पिंजरे में लाख सुविधाएं उसे दी जाए लेकिन वह कदापि सुखी नहीं रह सकता। प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं। सबसे पहला प्रश्न, पशु पक्षी किस स्थान से प्रेम करते हैं? पिंजरे में बंद जंगली जानवर सुखी क्यों नहीं हो सकता? पक्षी का देश कौन सा है? इस परिच्छेद से हमें क्या सीख मिलती है? इस परिच्छेद के लिए एक उचित शीर्षक दीजिए। तो जो प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं वह सभी के एक एक अंक होते हैं। आपको अच्छी तरह से प्रश्न को भी समझना है और इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस परिच्छेद में ही प्राप्त हो जाएंगे। केवल आपको अच्छी तरह से समझना है। पहला प्रश्न है, पशु पक्षी किस स्थान से प्रेम करते हैं? इसका उत्तर है, पशु पक्षी अपनी जन्मभूमि से प्रेम करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यह पशु पक्षी अपनी जन्मभूमि से ही प्रेम करते हैं। इसका उत्तर आपको इस परिच्छेद में दिया गया है। दूसरा प्रश्न है, पिंजरे में बंद जंगली जानवर सुखी क्यों नहीं हो सकता? तो इसका उत्तर है, जंगली जानवर भी अपने देश को, अपनी जन्मभूमि को बहुत प्रेम करते हैं, इसलिए अपनी जन्मभूमि जंगल से दूर रहकर पिंजरे में बंद जंगली जानवर सुखी नहीं हो सकता।
तीसरा प्रश्न है, पक्षी का देश कौन सा है? तो पक्षी का देश खुला आकाश, वृक्षों की शाखाएं और घोंसला है। यह जवाब भी, यह उत्तर भी आपको इस परिच्छेद में मिल जाएगा। नंबर चार, कौन सा प्रश्न था बच्चों? हाँ, इस परिच्छेद से हमें क्या सीख मिलती है? तो इस परिच्छेद से हमें यह सीख मिलती है कि अपनी जन्मभूमि के प्रति हमारे दिल में सच्चा प्रेम होना चाहिए। जीवन का सच्चा आनंद आज़ादी में है। इस परिच्छेद के लिए एक उचित शीर्षक दीजिए कि आपको एक अच्छा सा शीर्षक देना है, तो आप बता सकते हो बच्चों कि आप कौन सा शीर्षक देंगे। आप भी सोचिए कि जो यहाँ पर शीर्षक दिया गया है इसके अलावा आपको और कोई और शीर्षक अच्छा लगे तो आप उसे लिख सकते हो। यहाँ पर उचित शीर्षक है स्वदेश प्रेम अथवा जन्मभूमि और स्वतंत्रता। आप इसके अलावा और शीर्षक भी सोचिए और अपनी कॉपी में लिखिए। आपको अपनी पसंद का एक और परिच्छेद देखकर प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखना है। गद्य समीक्षा के बारे में आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा। आशा करती हूँ जब भी आप परीक्षा में गद्य समीक्षा का प्रश्न लिखे, इन सभी बातों बातों का अच्छी तरह से ख्याल रखें। धन्यवाद।